नमस्कार दोस्तों मैं हूं आपका भाय पतीक मलग और जैसा कि मेरे कुछ साथी कुछ दोस्त मुझे कहा रहे थे कि सर टीजीटी का भी airlines कर दीजिए उनको P AI टी का आनलेसिस पसंद आया तो आज हम ले केटेगरी में रहते हैं ठीक है केटेगरी वाले अपनी जैसे जो SC वाला है वो SC में रहेगा जो जन्रल वाला है वो जन्रल जन्रल में रहेगा वो बीसी वाला वो बीसी के अंदर रहेगा तो इस बात को मिस्ट इंटरप्रेट मत कर लेना देखिए मैं बताना चाहता हूं इस इस कर रहा हूं तो इसी के बारे में कहूंगा तो इंटर्व्यू के लिए जो cutoff आती है उसके अंदर सब लोग category के लोग category में ही रहेंगे ठीक है वो reason भी बताऊँगा मैं आपको क्यों और लेकिन जब final cutoff बनती है तो उसके अंदर हमारा एसी वाला यूर के सीट में जा सकता है जो general वाली सीट होती है वी सी वाला भी यूर के सीट में जा सकता है इस तरह से हमारा चले जाते है ठीक है लेकिन अब भी जो cutoff आएगी यह मैं आपको अगर आप प्रूफ चाते हैं तो अब भी थोड़ी दिर मै आपको प्रूफ भी मिल जाएगा जब मैं एनालीसिस करूँगा ठीक है और पर जो इंटर्व्यू के टाइम पे हमारा अज भी cutoff आने वाली है जिनको बस यह जानना था कि category की category में रहते हैं तो हाँ जी यह बिल्कुल चत प्रितिशत 100% यह बात true है इसमें और भाई देख को अगर किसी को हीट कमेंट करने हो तो वह अभी वीडियो छोड़ दे क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि cutoff की वीडियो इतनी लंबी बना दी देखो भाई मैं cutoff को पूरा अनालीसिस करके अगर मैंने चार दीन अनालाइस करने में दिये हैं तो एक सेगिंड मैं बना क्यों भाई क्यों रहेगी रीजन में को कमेंट में देने पड़ते हैं तो मैं अपनी वीडियो में ही रिजन्स दे देता हूं कि क्यों रहेगी ठीक है तो अगर किसी को दिक्कत हो इसी से तो भाई most welcome आप वीडियो छोड़के जा सकते हैं दूसरा जिनको लोगों को नहीं वो कहेंगे कि नहीं भाई category वाले अपनी category में नहीं रहते हो नहीं रहते तो भाई अगर आपको प्रूफ चाहिए तो आप प्रूफ देख लेजिएगा अभी मैं दिखा दूँगा उससे पहले please कोई comment मत करना और अगर आप में यह इच्छा है तो अभी वीडियो छोड़ कि में होंगे रीजन में बजाता हूं देखिए जैसे हर बार जैसे माले आपके यू आर की मालों सो सीट है ओबी सी की मालों पचास सीट है ठीक है तो क्या होता है कि कई बार मतलब जैसे इंटर्व्यू के लिए अधर भाई गुना वच्चे बुला रहे हैं आई गुना बच्चे हमें बुलाने ही हैं, तो हम क्या करेंगे, कि OBC वाले अलग रख लिए, यूर वाले अलग रख लिए, यहां से टोप 200 बच्चे कर दिया, और जो आखरी बच्चा लिया हमने, उस पे उसको बोल दिया कट ओफ, कि भई यह कट ओफ है, यह बच्चे तक क्या हमने लि लिए जाते हैं, हाँ सही सुन रहे हैं बिल्कुल, OBC की जो कट ओफ होती है, हमारी जनरल से उपर चली जाते हैं, अभी हम आपको प्रूफ भी दूँगा कि कैसे गई है, कहां कहां गई है, तो आईए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, अनलेसिस, ठीक है फ्रेंड्स 16 में जो नोटिफिकेशन आया था, उसके अंदर कितनी सीट है, मेरा अनलेसिस करने का यही तरीका है, मैंने पेपर को अनलाइस किया है, तीनों को, जो 2016 में आये थे, जो नोर्थीस्ट में आया था, और जो अभी आया था, उसके बाद में मैंने पेपर में इतना कुछ खास नहीं देखा, लेकिन उसके बाद में मैं, मैंने कट ओफ को देखा कि 2017 में कट ओफ क्या रही थी, तो उसके उपर मैं बता रहा हूँ, ठीक है, तो यही देखते हैं, देखिए, सबसे पहले मैं लेके चल रहा हूँ, TGT English को, मैं subject wise लेके चलूँँगा, subject wise आसानी होगी, न iC की, 18 ती जैसे मैंने बताया कम है, ठीक है, तो इसके कम बच्चे मा लो, Around 40 बच्चे वुलाए होगे, इसके 40 बच्चे वुलाए होँगे, तो वहीं इसके सो के आसपास, 100 से ज्यादा ही वालकि, 110 के आसपास बच्चे बच्चे thank you, जो अबढ़ होंगे, तो अब इस होंगे वो कई ना कई 120 से उपर रहेंगे ठीक है इस वज़े से यहां पर ज्यादा गई थी वह भी बता दूंगा आपको चलो अभी हम यह देखते हैं कि English का English में हमारे 90 बच्चे थे ठीक है North East में क्या होता है North East में हमारी जो English की सीट निकलती है कि तीन गुना वेकेंसी हैं 2016 2016 में जो मारे वाकेंसी थी उस से चुता दो अभी में बात करने वाला हूं कि कट ऑफ कह रही आ आ पेपर का लेवल लए बगला सेम था मैं बता रहा हूं बारमर कि मैंने देखा है देखे जो मैं बता रहा था कि हमारा झूधर औल्षी crash aktist 새로운 नंबर था वो उपर चला गया था 96 मारी OBC गयी थी हमारा general गया था 95 यह वाला कि अ कि अ जो यह पार्ट है यह वाला हमारा ठीक है दिका देता हूं यह journal part है ठीक है यह आगर आप देख सकते हैं यह journal है यह OBC है ठीक है प्रैंट्स यह ज़नरल यह वभी सी तो अगर मैं English की बात करूँ तो English का यह था थिक है वहीं अब मैं बात करता हूं कि जो हमारा North East में गई North East में आप देख सकते हैं North East में दिखा लिता हूं TGT English की cutout गए थी 102 जबकि हमारी कुल 26 सीट थी 90 सीट से 26 सीट हुई तो फरक पड़ा है उसके according में बता सकता हूं कि जीतना मैंने predict किया है कि मेरी जर्णल के लिए cut off जाएगी 80 से 85 to 88 ठीक है इतनी cut off जाने के chances है जर्णल के लिए OBC के लिए जिसके 85 के आसपास marks बन रहे हैं वो अपनी तयारिक कर लें interview की यह maximum बता रहा हूं मैं इस चे उपर नहीं जा सकती ठीक है है और नहीं भी आ सकती वह आप बच्चों पर है आपने कैसा पेपर किया है ठीक है तो यह तो हो गया हमारा इसका अब दूसरे दूसरे पर आते हैं कि दूसरा हमारे ऑटिजिट हिंदीगा देखिए टीजिट में हमारे 116 बGM फे जिसमें 60 सुआर की थी और OVC की 31 सीट थी इसके अंदर क्या होता है फिर ऐक बड़amı नोर्थिष्ट के बिता हूं नोर्थि इसके अंदर हमारा टीजिट हिंदी में मातरë् चोदा चोदा सीट थी यूर की और टाइस सीट थी टोटल ठीक है अब देखे कट ओफ कट ओफ क्या रही थी टीजीटी इंदी में टीजीटी इंदी में हमारा बानवे नंबर पर कट ओफ गई थी ठीक है बानवे नंबर पर कट ओफ कब गई थी जब हमारी 116 सीट थी टोटल ठीक है और जब हमारी 28 seat हो गई है तो नोर्थ इस्ट की जो cutoff रही है वो गई है 109 तो अगर मैं इसका बताऊं तो इसकी cutoff अभी हमारे जैसे अगर देखते हैं कि अभी जो हमारे TGT की जो seat है वो है 265 ठीक है 134 यूर 265 यह तो भई अब की बार भी अगर और कुछ नहीं तो 80-85 ठीक है 80-85 मैं मान के चल रहा हूं कि cutoff आपकी जाएगी maximum इतनी जा सकती है और नीचे इससे जा भी सकती है ठीक है पर 80-85 एक नोर्मल है जो एनलेसिस है जो पेपर को देखके किया है तीनों पेपर को करके किया है ठीक है हाँ दोस्तों एक चीज़ और बता दूं कुछ लोग कहेंगे कि सरीष के अंदर तो नोन सीटेट वाले भी क्वालिफाइग कर रखे हैं तो आपकी बार लोग बढ़ गए है यह वह है तो भाई मैं उस चीज़ के लिए भी क्लैरिफिकेशन अभी दे देता हूं कि अगर मेरे नोन सीटेट वाले बढ़ते हैं ना तो भाई जिन्होंने अभी पास किया है वह नोन सीटेट हैं तो मैं वह मान सकता हूं कि वह आपको टक्कर देंगे ठीक है लेकिन जिनका पिछली बारों से सीटेटी क्लियर नहीं हो रहा था ठीक है तो वह आपको के वीस म होता है वह को टा वाले काले कि ए क्पटिशन होता है कि कउइंटी में बोत सारी आसी जगह जहां पर लोग बहुत वहटा जाते हैं क्वालिटई तनी खास नहीं होते और कट ओव स features हमारी नीचे जाते हैं इसी वजह से बताया कि जो नोन-सीटeट वाले है वह मैं quality वाले बच्चे ज्यादा नहीं मानता हां होंगे जरूर होंगे दस परसेंट पांच परसेंट का फर्क डाल सकते हैं वह पांच परसेंट बच्चे पर डाल सकते हैं जिनका पिछली बार किसी और कारणों से वह रह गए थे लेकिन जो पड़े भी थे और जिनका हिंदी हो गया था अब आते हैं सस्टी में भी बहुत ज्यादा है अभी देखिए एक सो साथ सीट थी वहीं 2016 में जो हुआ था नोर्थीश्ट में जो हुआ सस्टी की सीट रह गई थी मातर बाईस ठीक है अभी जो नोटिफिकेशन निकला है इसके अंदर एसस्टी की सीट ह सबसे ज्यादा सीट एसस्टी की है सबसे ज्यादा सीट एसस्टी की है सबसे ज्यादा सीट एसस्टी की है हम मैं बताता हूं क्टोफ क्या रही थी कि देखे जब हमारी एक सुसाट सीट थी ना एसस्टी की टीजीटी एसस्टी की तो हमारा तिरानवे कट ओफ तो रही थी जनरल की और चुरानवे रही थी हमारी ओवी सीगी देखिए यह रही भी क्यों थी एक नमबर जाद क्यों बढ़ गया था जब हम देख रहे थे एसस्टी का तो तिरास्थी तो हमको जनरल की सीट्स थी और बयाली सीट्स थी हमारी मत तो इस वज़े से तो भई अब मैंने बता दिया कि यह जो कट ओफ रही थी ठीक है यह रही रही तिर्ण और चुरान नंटी-टी-टी-फोर एनिकी कट ओफ कितने रही थी एनिकी जब हमारी केवल 222 थी तो हमारी कट ओफ रही थी 100 ठीक है तो यहां से हम एक्सपेक्ट कर सकत हैं जब कि हमारी कि 435 सीट है तो भई यहां से मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि टीजीटी एसस्टी के लिए भी कि मेरी कि 85 80 to 85 जाएगी ठीक है 80 to 85 रहेगी कट ओफ आप तैयारी कर सकते हैं टे वाले बच्चे अराम से कोई दिक्कत की बात नहीं है ठीक है फ्रेंट्स खुने में अब आते हैं अब आत्यां में अश्यायं कि डीजीटी संस्क्रीट में देखें टीजीटी संस्क्रीट का तो बड़ा बुरा आल सा है थी мth घौठे एक बार इसकी cutoff ही दिखा देता हूं आपको 53 सीट पे कितनी cutoff गई थी, 53 सीट पे आपके cutoff गई थी 90, 90 कट गई थी 53 सीट पे ध्यान दीजिए गई इस जगह, ठीक है, नोर्थीस्ट में क्या होता है, नोर्थीस्ट में आपके संस्कृत की है, मातर 17 सीटे, 17 सीट जब हो है, क्योंकि 17 सीटे तो गिने चुने बच्चे हो जाते हैं, वही बिल्कुल, अब, अब की बार आपकी जो संस्कृत के अंदर हैं, वह हैं, 124 सीटे, ठीक है, 61 सीट, तो खाली यूर, यूर कि है, तो अगर यहां आप प्रिडिक्ट करने के लिए कह रहे हैं, तो यहां मैं करके बता सकता हूं कि इसकी भी 8285 वाले तयारी कर लें वही अपनी, अच्छे से, ठीक है, 8285 वाले अराम से तयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, 80 नंबर पे कट बिल्कुल जा सकती है, आपका इंटर्यू लेटर, इंटर्यू के लिए कोल आ सकता है, ठीक है पैसेट सीट हमारे जनरल की थी, नोर्थ इस्ट में हमारी जब बारा सीटे थी कुल, मलब चोबी सीटे टोटल थी और बारा जनरल की थी, तो देखे, जब हमारा मैथ में 126 सीट रही है, तो निन्याड़ में कट ओव गई है, देख सकते हैं, आप निन्याड़ में 99 कट गया था, नोर्थ इस्ट के अंदर हमारा मातर बारा सीटे थी, मारा वही बात गिने जोने बच्चे हो जाते हैं, तो हमारे 106, 100 कितनी गई थी, हाँ, 106, ठीक है, 106 कट ओप गई थी हमारी, ठीक है फ्रेंट, तो अब की बार, अगर मैं कहूं कि अब की बार, इतनी तो मैं प्रेडिक्ट करके चल रहा हूं, वो 92 के असपास मेरी कट ओफ रहने की उम्मीद है, ठीक है, जो मैंने देखा है, जितने बच्चों के जो माक्स वगेरा या फिर आप देख सकते हैं कि भई पेपर वगेरा देखा है, जो तीन पेपर देखे हैं, तो 92 के असपास र यारी कर सकते हैं, अच्छा एक और बात बदाता हूं, इस कट ओफ पे क्या और फर्क पढ़ रहा है, इस कट ओफ पे DSSB के जो एक्जाम हुए है, उनका भी बहुत ज़्यादा फर्क पढ़ेगा, कुछ बच्चों का PGT में या फिर TGT वगेरा में सेलेक्शन हो रहा है, त तो उस चीज़ का भी बहुत ज़्यादा फर्क पढ़ेगा, ठीक है, तो यह वाली इन चीज़ों का भी फर्क पढ़ता है, ठीक है, तो भाई, मैस के लिए आपका हो गया है, अब आता हूं मैं, साइन्स, साइन्स, साइन्स रहे था, हाँ, साइन्स, देखे, साइन्स है हमारा 120 सीट थी, 62 सीटे मेरी जनरल की थी, नोर्थिस्ट, मेरी साइन्स की सीट थी, 14 और 27 सीटे मेरी टोटल थी, और 14 मेरी जनरल की थी, तो आब जब साइन्स की 120 सीटे थी, तो आप देख सकते है, 97 cut off गई थी और जब North East में पहुचे North East में जब मेरी 27 seat हो गई थी तो 102 cut off जाती है ठीक है तो अगर आप ये पूछ रहे हैं कि ये predict करवा रहे हैं कि इसकी कितना जा सकती है science के लिए science की जब 290 seat है तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपकी यहां भी 92 95 सकती है 90 से लेकि 95 तक अब अपनी तैयारी कर ले 92 95 वाले ठीक है प्रेंट्स कि दो चार नंबर उपर नीचे हो सकता है बाकी ज्यादा नहीं होगा जितना prediction है कि अब आया मेरा कि अब आप फ्री हैं जो जाना चाहरे हैं बस एक चीज और अगर आपको अब एंट लिए टेंट हें कि तयारी करनी है तो मैं उसका लिंक आपको description में दे दुढब एंटर्यू की तयारी के लिए जो एक ही वीडियो में आपको सारा पता चल जाएगा लिए में क्या क्या आप से पूच सकते हैं क्या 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 नहीं पूच सकते हैं तो आप पी एच ठीक है पी एच पे फीजिकल एजुकेशन की जो 67 थे हमारे टोटल केंडिडेट नोर्थ इस्ट में कोई वेकेंसी नहीं थी फीजिकल एजुकेशन की पहले इसका 200 नंबर का पेपर होता था आपकी बार 1500 नंबर का पेपर हुआ है ठीक है ब्रेंट तो जो इसकी कट गए थी हमारी फीजिकल एजुकेशन की तो आप देख सकते 130 कई थी 200 में से तो अब की बार जो मैं प्रेडिक्ट करके चल रहा हूं फीजिकल एजुकेशन की जितने सीट है कि 97 सीट है ठीक है ज्यादा इतना ज्यादा फर्क पड़ेगा नी तो मेरी मेरा मानना है कि 92-95 कट अब आफ की दिली में वह भी वेकैंसीज वगएरा का फर्क पड़ सकता है इस वाले पॉर्शन में अब आते हम आठ एजूकेशन पर आठ एजूकेशन में जहां हमारी ती 120 अब की बार सीटे कम हुई है आठ एजूकेशन की आठ एजूकेशन में हुई है हमारी 107 सीट रह गई ठीक है तो पिछली बारी जब Cut-Off गई थी 200 में से गई थी ये बही 130 पे गई थी अब की बार जो मैं आठ एजुकेशन पे लेके चल रहा हूं कट ओफ को फोर फिर जो काफी स्टुडेंट पूछ रहे थे कि भाई 95 के आसपास या 95 से प्लस हमारी रहने की पूरी उमीद है तो अपनी तयारी कर ले 95 वाले या उससे उपर वाले ठीक है फ्रेंट अब मैं बात करता हूँ डबल्यूई डबल्यूई वर्क एक्सपिरियंस हमारे के विस के अंदर बहुत ज़्यादा काम सबसे ज़्यादा काम करने वाला बंदा डबल्यूई है सेंटी फॉर कट उफ गई थी हमारा नोर्थ और यस्ट में वेक्षन नहीं थी इसकी नोटिविकेशन में फेर अमारा अब की बार है अब की बार इसकी वेक्षन हैं वरक एक्स टीचर की 117 वेकंसी है ठीक है तो इसकी जो मैं कट ओफ लगा के चल रहा हूं मेरे हिसाब से इसकी कट ओफ जाएगी सो सबसे जादा कट अगर जाएगी तो वरक एक्सपिरियंस वारे टीचर की जाएगी वैसे इनका लेवल थोड़ा साही होता है इंजिनियर वाल यह वाली वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें ठीक है और चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही आगे रोचक जानकारियों के लिए ऐसे ही अब मैं आगे PGT की भी लेके आऊंग मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूगा या एंट स्क्रीन पे लिंक का जाएगा या आ चुका है थैंक्यू फ्रेंड्स आप